असलाम अलेकुम, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वैस रुबानी साब जाएं, वो इतना बड़ा ड्रामे बाजा है, कि आप भी उन्होंने रिसनली एक पोस्ट लगाई है, उन्होंने पोस्ट में क्या कहा है, वो आप लोग बी स्क्रीन पर देखिए, मैं आपको पाड़ी क आपने चैलेंज एक्सेट करने वाली जो उसके जवाब में वीडियो रिकार्ड करवाई थी, उसके हवाले से माफी मांगे कि आपने मेरे बारे में और जूट बोला ये फ़ला, वो एक माफी मांगे, दूसरी उन्होंने ये शर्त रखी हुई है, कि आप आएंगे तो सही, आप आएंगे, लेकिन अगला बंदा भी जो होगा, वो भी ओनलाइन होगा, ये देखे आप चिलाकी इसकी, और सबसे बड़ी चिलाकी इन्होंने ये खिलिए कि उन्होंने फिर अपनी पोस्ट के नीचे नाम दियें कि आप सग्जेस्ट करें कि इन मेंसे कौन से जो है ना खिलाब बैठेगा, तो ये इतना बड़ा चलाक आदमी, इतना बड़ा ड्रामेबाद आदमी है, कि मतलब इनकी, इसकी मात नमारी की हुई है, क्योंकि ये चार उल्मा इनकी बात ही नहीं हो रही है, बात की नहीं हो रही है, मतलब आप से बात ओनलाइन जो आपका कि इस बुन्यात पर के All TV पर आपने चैलें दिया है, तो उसका जवाब TV पर ही होगा, इसमें आपने TV का जिगर नहीं किया, कि जी टीवी पर होगा, किस पर होगा, आपके चैनल पर तो नहीं होने वाला ये, ना आपके चैनल पर की रेटिंग बंढने वाली है, ये बेदे कर रहे हैं आपके चैनल के नहीं होगा ये और दूसरा we compare साउ हुए अगर बात को यह उनुका नाम नहीं लिखा उन्होंने और उसके बाद टापिक जो है वो चिष्टी रसुल उल्ला ही होना चाहिए इस पर टापिक भी नहीं आप ने जिकर किया क्योंकि चिष्टी रसुल उल्ला आपकी रग्व में हमने बसा दिया हुआ होगा निकल ने सकता इस खरत में यह एक माफी माफी किस चीज से माँगे क्या आपके खिलाब बाते हैं कि और दूसरा जे खाजा साब के बारे में जी वो अलवाद इंजिने साब ने कमीना इस तरह के अलवाज यूज की हैं आज के दोर में कोई भी अपने नाम का कर्मा पढ़ा जाए आप लोग काफर नहीं कहेंगे तो उस कॉंटेक्स में ही काहा होगा ना तो आप लोग उससे काफर कहने को त्यार हो जाएंगे तो उन्होंने फिर भी कमीना का है किसा थीक है तो बाकि वो हैं या नहीं उनमें क्या जो है इल्मी जवाब अगर दे सकते हैं तो नहीं आप जवाब इल्मी की ये बात रही थे एंगनलेस आप वोगा नहीं और 9 मिरनी नेज presentation को के बात ये इस तरह इल्मी जवाब बनता है ना कि आखर आप इस तरह जैंगे कि आप माफी मांगें आप ओन-लाइन में जो आप क्लियर कर देंगे इस वह से आप किस तरह माफी किस तरह माग ले ठीक है तो बस आप के अंदर वह चलाकियां वह हम फकड़ लेते हैं 12-24 का दोर चाल रहा है यह कोई 1924 के दोर नहीं है, या 1724 के दोर नहीं के आम बंदे को समझना है चीज़ों की उसके बाद जी, अगला बंदा भी ओनलाइन ही होगा, यह आपकी चलाकी देखिए इसका मतलब क्या है कि ओनलाइन किदर होगा, आपकी चैनल पे होगा, यह तो हो रही सकता अगर हाँ टीवी पे लगना जाना है यह ओनलाइन, तो बाकी जो पैनला मुफ्ति हनीश कुरेशी साब है, वो किदर गए है, उसको क्यों नहीं आप ला रहे है, उसका नाम क्यों लिखा, यह जो आपने छोटे ने उन्मा कराम मौलवी टाइप बंदे ले आए हैं, इनकी क्य मौलवी आपने आपको कहें, हम नहीं मानते हैं, इसको हार गया, इसने सही दिलाइल नहीं दिया, इसको गलती यह हो, तो फिर मुफ्ति तारग उसको साब को ले आएंगे आप, उन से कुछ हो देगा, तो बाकी मुफ्ति जो बड़े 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 उलमा हैं, वो कहेंग या मुफ्ति ताकी उसमानी साब कहा देंगे कि जी, इनको तो हम मानते हैं, इनको समझ नहीं है, यह मनाजर नहीं है, इनको बात करने का तरीका नहीं हुआ, मतलब सो बहाने बनाएंगे, वो मानेंगे नहीं, तो ऐसा को बंदा क्यों नहीं लेकर आ रहें, आप मतलब यह क् मुफ्ती तकि उस्मानी साहब मुफ्ती मुनीबुरह्मान साहब मिरसाजी साहब उन से बाद आपकी क्यों नहीं का रहे आपकी जुरत क्यों नहीं हो रही आपकी मतलब हिम्मत क्यों नहीं पाड़ रहे उन से बात करने की आपकी उकात ही नहीं है उनके सामने आपके क्या उकात है रिसियत हैं आपको जानते हैं दर्वाजे से बाहर निकाल देते हैं बताएना आपकोई इसका जवाभाफ आये तक दी यह आपने संग्डों वीडियो अपने चैनल पे चड़ा दी हुई है अहीं फजूर बात है जिसका कोई ना लॉजिक बनता है तो आप इस पे एक मिन्ट की वीडियो रिकार्ड क्यों नहीं करवा रहे हैं कि हाँ जी मैं क्यों बड़ों को क्यों नहीं ला रहा है क्या वज़ा है मैं जाता हूँ या वो इजाज़री देते हैं क्या वज़्या है? बड़ों के सामने कोई एक hen Lawrence आपका जो मतलर मेर्ड शर्त है, उस शर्त का जवाब आज तक कोई बता दे के बड़ों को क्यों नहीं लाना चाह रहे है, को इसकी वज्या बता सकते हैं, नहीं बता सकते हैं, क्योंकि कि आपकी कोई हैसियत नहीं है उनके सामने आपको जानते नहीं है कि आप लोग क्योंकि वो चैते हैं कि बहुत बड़ा फसादी आदमी है इसको हम नहीं लेना चाहरे है तो यह जो बिलकुल आपके जाफ़ाया बैना यह पूरा नहीं होने वाला कि छोटे बोटे उलमा के करना चाहरे हैं लेकिन मतलब इस चीज़ का जवाब दे दे कि बड़ों को क्यों नहीं बुला रहा है और यह चलाकी क्यों खेर रहा है कि आप जी इन उलमा को बठाएंगे ना मुफ्तिक नीव कृष्ण साब की मतलब उनको लाया गया है इंजिने साब ने यह काया कि जो आ पैनल में कौन दावा का रहा है मुफ्तिक नीव इस आप जवाब नहीं दिया जा सकता है इंजिने साब ने वीडियो रिकार्ड करवा दी है इस पर उनके स्टूडन्स ने पतना कितनी वीडियो यूटीब पढ़ी है इसके जवाब में आप लोग उस पर कोई जवाब आया होते हैं तो यह दोगला पोलीसी जो आना वह ना खेलें तो वैस अरबानी साब को बड़े-बड़े उल्मान है और वहां आपने बहुत समझाया लेकिन यह समझ में नहीं आने वाले क्योंकि इन्हों ने चैनल एक बना दिया वह उस चैनल के पीछे हाथ दोगे पढ़ गया लाइव इसी टॉपिक के उपर तो चल तो चुका है इसनी जरूरी समझा कि आपको यह पूरी डॉक्रेंट क्लियर होनी चाहिए कि यह तीन वीडियो जी टीवी की तरफ से आ चुकी हुई है पहले वो इफ्तार के मौके पर जो लीक हुई के मिर्जे की रूँ आ गई है फि आपने भी इफतार के वक्त भार के बनेवे चिप्स रखने है और साथ आपने साधा पानी रख लेना है या कोई शर्बत रख लेना है और इनकी चीखों को उज्जाए करना है यह वीडियो लगाया करें बार बार मुझे तो बना मज़ा है कि बही सही जगा निशाने पर ज हुआ हुआ है